हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sludge bulking कंडीशन के बारे में। तो sludge bulking कंडीशन होता क्या है, इसके बारे में जानने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो sludge bulking की कंडीशन ज़्यादातर विंटर में होती है, ठंड के मौसम में होती है। अगर आपके aeration पे sludge bulking कंडीशन आ रही है तो उसका विजिबल इफेक्ट क्या है, वो हमें कैसे प्रतीत होता है या दिखता कैसा है। तो जब भी sludge bulking की कंडीशन आपके aeration पे होगी तो जब हम aeration की सेटेबिलिटी टेस्ट करेंगे, मतलब aeration में mlss की सेटेबिलिटी टेस्ट करेंगे, तो मेजरिंग सिलेंडर में सैंपल रखने से रखने के बाद वो प्रॉपर सेटल्ड नहीं होगा। अगर सेटल्ड भी होगा तो बहुत मिनिमम सेटल्ड होगा और बाकी मेजरिंग सिलेंडर में घूमता रहेगा, या तो ये कह लो कि सेटल्ड ही नहीं होगा। आपने वन थाउजेंड या फाइव हंड्रेड पे भर के रखा तब बिल्कुल वो वैसे उसी लेवल पे वो बना रहेगा और बिल्कुल टीनी फ्लॉक्स के तरीके होगा, छोटे छोटे टीनी फ्लॉक्स होंगे, हैवी फ्लॉक्स नहीं बनेंगे जिसे हम हेल्दी फ्लॉक्स कहते हैं। या तो आप जब सेकेंडरी के ऊपर देखेंगे, सेकेंडरी के लेयर के ऊपर देखेंगे तो छोटे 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 टीनी फ्लॉक्स जो है सेकेंडरी के ऊपर ऐसे इर्द गिर्द घूमते रहेंगे, जैसा आप इस फोटो में देख सकते हैं, इस पिक्चर में देख सकते हैं। इस तरीके का इंटरफेस आपको मिलेगा, इस तरीके का आप, आपकी sludge ऊपर आएगी सेकेंडरी के ऊपर, जिससे कि टी एस एस आपका बढ़ेगा। और जब आपका टी एस एस बढ़ेगा तो आपका जो इनफ्लुएंट हो सॉरी एफ्लुएंट होगा या ट्रीटेड वाटर होगा वो टर्बिड हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर नहीं होगा, जिससे कि अगर आपका टी एस एस बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है बी ओ डी भी बढ़ेगी। तो sludge bulking के कंडीशन को कंडीशन ये होता कैसे है, किस बैक्टीरिया की वजह से होता है? तो sludge bulking का कंडीशन filamentousbacteria की वजह से होता है, जो ठंड में, जैसा कि मैंने बताया कि ठंड में ही ये ज़्यादातर ग्रो होते हैं। जब आपके aeration में filamentousbacteria ग्रो हो जाएगा तो वो क्या करेगा, एक जैसे आप इस पिक्चर में देखें, जैसे ये हमारा बेनिफिशियल बैक्टीरिया है और उसके बाद जब फिलामेंटस बैक्टीरिया ग्रो होगा तो बेनिफिशियल बैक्टीरिया के चारों ओर मतलब राउंड शेप में अपने आप को कवर कर लेगा, जिससे कि फिला जो आपके बेनिफिशियल बैक्टीरिया हैं वो अपना मेटाबॉलिज्म खो देंगे। मतलब कि जो भी आपका अंदर से इन्फ्लुएंट आ रहा है उसको डीकम्पोज वो नहीं कर पाएंगे और मेटा मेटाबॉलिक कंडीशन अपने वो खो देंगे। इसी वजह से हमारा जो भी इन्फ्लुएंट होता है या कह लें रॉ वाटर होता है या इन्फ्लुएंट होता है, वेस्ट वाटर होता है, वो क्या होता है, ट्रीट नहीं होके ऐसे ही aeration से निकल जाता है, जिससे कि वो टर्बिड होता है और क्रिस्टल क्लियर नहीं हो पाता है, टी एस एस की मात्रा उसमें ज़्यादा होती है।
तो जब भी ये कंडीशन हो आपके पास, ये फिलामेंटस की वजह से ग्रो होता है। फिलामेंटस जब ग्रो होगा तो वो, वो बैक्टीरिया जो आपके बेनिफिशियल बैक्टीरिया हैं वो अपना जो भी मेटाबॉलिक कंडीशन है वो खो देंगे, क्योंकि ये पूरे राउंड शेप में होकर उसे कवर कर लेता है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। जब भी ये कंडीशन हो आपको घबराना नहीं है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, दो तीन दिन कह लें, चार दिन कह लें, पाँच दिन, ऐसे टाइम लगता है सही होने में। तो प्रॉब्लम आप फाइनलाइज करें सबसे पहले कि प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है, फिलामेंटसbacteria ग्रो कहाँ से हुआ है। सबसे पहले आप क्या करें, जहाँ से भी आपका इन्फ्लुएंट आ रहा है, वेस्ट वाटर आ रहा है, जिस जिस जगह से आ रहा है, कलेक्शन टैंक में इकट्ठा होता होगा सारा आके, लेकिन जहाँ जहाँ से आपका जो वेस्ट वाटर आ रहा है आप वहाँ देखें जाके, उस एरिया को कवर करें और देखें वहाँ से कोई ऐसा अनवांटेड वेस्ट तो नहीं आया है या कोई कह ख़राब वेस्ट तो नहीं आया है जिसकी वजह से हमारे aeration के ऊपर इफेक्ट पड़ा है filamentousbacteria ग्रो होने में। जब ये प्रॉब्लम को फाइनलाइज कर लें उसके बाद आएँ आप अपने प्लांट पे और सबसे पहला काम ये करें कि उसके लोड को कम कर दें। मतलब कि जो भी आप उस पर एफ्लुएंट इन्फ्लुएंट दे रहे हैं या वेस्ट वाटर दे रहे हैं आ, उसको ट्रीट करने के लिए, उसको आप लोड को कम कर दें। अगर आपसे हो सके लोड को कम करें, अगर उससे भी अच्छा अगर आपके पास ऑप्शन है तो अपने प्लांट को होल्ड कर दें, मतलब कि उस पर लोड ही ना दें। ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए मिनिमम होल्ड करें। मैक्सिमम में हम आप मैक्सिमम में आपका दो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन तक लग सकता है। जब आप होल्ड कर दें तो होल्ड करने के बाद अगर आपके पास ऑप्शन है, जैसे कि ऑप्शन में ये कि आप उस प्लांट के इंजीनियर हैं, इंचार्ज हैं और आपके पास केमिस्ट है, तो सबसे पहले उस आप aeration का फूड मास चेक कराएं। फूड मास चेक कराने के बाद आप S B I volume check check कराएं। एस बी आई वॉल्यूम के साथ साथ आप डिजोल्व ऑक्सीजन भी चेक कराएं। इसमें अगर आपके पास ऑप्शन है, अगर आप करा ले रहे हैं तो बहुत बेस्ट ऑप्शन है, आप आसानी से उसके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। अगर आपके पास ऑप्शन ये दो नहीं है, आप अकेले हैं इंजीनियर उस प्लांट के या इंचार्ज आप अकेले हैं, तो आपको फिर प्रॉब्लम गेस करनी पड़ेगी। आप गेस कैसे करेंगे? आप सबसे पहले अपना मेजरिंग सिलेंडर में सैंपल को फिल करा के रख लें। जब आप सैंपल फिल कराएंगे, आधे घंटे का टेस्टिंग सेटेबिलिटी टेस्ट होता है, जब आप चेक करेंगे तो आपको उसके फ्लॉक्स देख के ही लग जाएंगे कि इसमें filamentousbacteria ग्रो हो गया है, या उसका कलर देख के आपको लग जाएगा कि इसमें filamentousbacteria ग्रो हो रहा है। अगर आपका जो मेजरिंग सिलेंडर में आपने सैंपल रखा है, सेटलिंग हो रही है, अच्छी तरीके हो रही है, ब्राउन फ्लॉक्स हैं, तब कोई दिक्कत नहीं है। आ, और उसके बाद आप aeration के ऊपर भी चढ़ के देख लें, aeration टैंक के ऊपर अगर जो एयर के साथ में आपका M L S S combined होकर एयर के साथ में आ, दोनों फ्लॉक्स के टाइप में ऊपर आ रहे हैं और आप उसमें देखें कि जो एयर एयर हमारे उस एयर, उसके साथ में mlss के साथ में कंबाइंड हो रही है, ध्यान से देखें उसको कि वो डल नहीं होना चाहिए। अगर डलनेस उसमें है, डल दिख रही है, तो ये समझिए आपके लिए दिक्कत है। इसमें दो केस होते हैं, या तो आपका फूड मास ज़्यादा है या filamentousbacteria ग्रो हो रहा है। और अगर आप देख रहे हैं कि आपको जो ऊपर आपके बबल टाइप के उठ रहे हैं उसमें ट्रांसपेरेंसी टाइप की दिख रही है और डलनेस नहीं दिख रही है, डार्क ब्राउननेस दिख रही है, तो mlss आपका जो mlss है या aeration है अच्छी कंडीशन में है। अगर आप ये प्रॉब्लम को फाइनलाइज कर लें, देख लें, प्रॉब्लम आसान है उसका फाइनलाइज करना। जब भी आप टेस्टिंग करने के लिए रखेंगे उसको सेटेबिलिटी टेस्ट के लिए, तो वो सेटल नहीं होगा। सीधी सीधी प्रॉब्लम यही है उसकी, क्योंकि उसमें filamentousbacteria ग्रो हो गया है। इस केस में इसका सॉल्यूशन ये है कि आप सबसे पहले तो प्लांट को होल्ड कर दें अगर हो सके तो, नहीं तो आप उस पर लोड को बहुत कम कर दें, मिनिमम लोड लें उस पर और ज़्यादा रिसर्कुलेशन रिसर्कुलेशन रेट को ज़्यादा इंक्रीज कर दें, बढ़ा दें। उस केस में आपको दो तीन दिन लगेंगे, अगर आपको अपना aeration सही करना है तो लगेंगे। फिर धीरे धीरे वो अपने आप जैसे जैसे filamentousbacteria ख़त्म होंगे आपका aeration सही हो जाएगा। दूसरा केस ये है, अगर आपको aeration आपका जल्दी केस में सही करना है, मतलब इमीडिएट करना है, एक से दो दिन में करना है, तो उस केस में आप क्या करें, क्लोरिनेशन एक ऑप्शन होता है। क्लोरिनेशन के ऑप्शन से आप आसानी से filamentousbacteria को डिकम नष्ट कर सकते हैं या हटा सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। उस केस में आप क्लोरिनेशन कराएं। क्लोरिनेशन का क्या है, जैसे आप aeration की कैपेसिटी हम मान लें अगर सात सौ मीटर क्यूब की है, तो आप क्या करें, पाँच सौ सात सौ मीटर क्यूब की है तो आप दो टाइम में क्लोरिनेशन कराएं, मॉर्निंग में और इवनिंग में। मॉर्निंग में क्लोरिनेशन कराएं। मॉर्निंग में क्लोरिनेशन को जैसे कि आप फ्रेश वाटर ले लें, फ्रेश वाटर में आप दो से तीन लीटर क्लोरीन ले लें, दो से तीन लीटर क्लोरीन फ्रेश वाटर में पचास लीटर फ्रेश वाटर वाटर में केन होगी आपके पास, जो भी ऑप्शन होगा, पचास लीटर फ्रेश वाटर में तीन चार लीटर या पाँच लीटर तक आप उसे घोल लें, अच्छी तरीके से डिज़ोल्व कर लें और चार aeration के चारों तरफ, मतलब हर एरिए में उसका स्प्रे कराएं। ये दो टाइम जब आप कराएंगे तो ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। वो आपका जो भी filamentousbacteria होगा डिस्ट्रॉय हो जाएगा, जिससे कि आपका कंडीशन धीरे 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 चौबीस चौबीस से अड़तालीस घंटों में आपका धीरे धीरे कंडीशन बिल्कुल अच्छा हो जाएगा। और फिर से जो आपके उसमें mlss हैं, जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया हैं, अपना काम करना चालू कर देंगे और आसानी से वो जो भी आप उसमें वेस्ट देंगे इन्फ्लुएंट देंगे वो आसानी से उसे ट्रीट कर सकेंगे। तो ये sludge bulking का कंडीशन ये है। मैं ज़्यादा डेफिनेशन आपको नहीं बताया, क्योंकि डेफिनेशन इस वजह से नहीं बताया कि वो आप कहीं से भी पढ़ लेंगे, गूगल से पढ़ लेंगे, बुक से पढ़ लेंगे। मैंने सॉल्यूशन बता दिया, ये सॉल्यूशन आप आसानी से कर सकते हैं, कोई इसमें बहुत ज़्यादा हार्म नहीं होगा। आप बस जो भी स्प्रे कराएं उस स्प्रे को केयरफुली कराएं, मतलब तीन से चार लीटर आप जो क्लोरीन लें, हाइपोक्लोराइड लें, उसको फ्रेश वाटर में ज़रूर डिजॉल्व करें। फ्रेश वाटर के साथ डिजॉल्व करके उसे स्प्रे कराएं, तो वो आपके जो भी filamentousbacteria होंगे चौबीस से अड़तालीस घंटों में ख़त्म हो जाएंगे। और आपका mlss की सेटलिंग, आप जब भी स्प्रे कराएं, एक चीज़ और करें, जैसे आज आपने स्प्रे कराया तो शाम को mlss की सेटलिंग टेस्ट कर लें, सेटेबिलिटी टेस्ट जरूर करें, दो तीन बार सेटेबिलिटी टेस्ट करें। इससे आपको पता लगता रहेगा कि हाँ कुछ इफेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। ऐसे आप अगर स्प्रे कराते रहेंगे और आपने सेटेबिलिटी टेस्ट सेटेबिलिटी टेस्ट नहीं करी तो filamentousbacteria के साथ साथ में आपके जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो इस केस में आप बहुत केयरफुली स्प्रे कराएं, स्प्रे करा के सेटेबिलिटी टेस्ट करते रहें। तो ये sludge bulking का कंडीशन था। नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ लेके आऊँगा। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में इससे अच्छी और जानकारी लेके आऊँगा, कोशिश करूँगा कि आपको और हेल्पफुल मिले। Thank you.